और ये दोस्तों यही है दक्षिणी दरवाजे साउदर्न गेट के अवशेष। ये देखिए, ये पहाड़ी पत्थरों से ये बना था ये दरवाज़ा। कितना मोटा दरवाज़ा है दोस्तों। अगर आप इसकी यहाँ से चौड़ाई देखें तो लगभग ये 12 से 15 फीट की इसकी ये चौड़ाई है दरवाज़े की। ये देखिए, और ये दक्षिणी दरवाज़ा था। और देखिए ऊपर भी बनाया गया है कुछ, जैसे कि ऊपर उस समय सीढ़ियाँ रखी गई होंगी जाने के लिए। और दोस्तों मंगोल कभी भी इसको तोड़ नहीं पाए। मंगोलों ने, अलाउद्दीन खिलजी ने जब गद्दी पर बैठे बारह सौ छियानवे में, और बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत पर राज किया। तो दोस्तों मंगोलों ने जो छोटे मोटे हमले थे वो तो बारह सौ सत्तानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे, सौ पाँच में उन्होंने बहुत ही मजबूती से हमले किए, बहुत ही शक्तिशाली हमले थे, जिसमें दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने उनका पूरा मुंह तोड़ जवाब दिया। और ये आप बाहर से व्यू देख लीजिए एक बार दीवार का। मैं अभी अंदर की तरफ से आपको दिखा रहा था, लेकिन ये सब बाहर की तरफ से ये व्यू है। देखिए तकरीबन 800 साल से ये दीवार खड़ी है। दोस्तों ये देखिए, ये आपको दीवार करीब से दिखा, और इसी दीवार ने दिल्ली की रक्षा की थी। देखिए पहाड़ी पत्थरों से बनी हुई ये दीवार। हेलो, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, कैसे हो आप सब? दोस्तों इस समय मैं खड़ा हूँ श्री फोर्ट किले के दक्षिणी दरवाजे यानी साउथर्न गेट पर, सदर्न गेट पर। यहाँ दोस्तों अपने इस वीडियो में इस दक्षिणी दरवाजे का पूरा इतिहास बताऊंगा और श्री फोर्ट जो किला है उसकी कुछ दीवारें हैं वो भी बताऊंगा आपको, उसके बारे में भी बताऊंगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों चलते हैं और जानते हैं इस श्री फोर्ट किले और दक्षिणी दरवाजे को देखते हैं। चलिए चलते हैं। दोस्तों अगर आप भी श्री फोर्ट किले के दक्षिणी दरवाजे को देखना चाहते हैं तो दिल्ली मेट्रो के पंचशील पार्क से आप जब एग्ज़िट होंगे गेट नंबर दो से, तो आप यहाँ पर ये रोड पकड़ लें और यहाँ पर आप गूगल मैप पे स्टेप बाय स्टेप स्कूल लगाएं। यहाँ से 200-250 मीटर दूर है, आराम से आप पैदल पहुँच जाएंगे। चलिए मिलते हैं फिर वहीं चलकर। और दोस्तों ये मैं आ गया हूँ लेफ़्ट हैंड साइड पर, वो आप गेट देख रही हैं, यही है एंट्री गेट दक्षिणी दरवाजे श्री फोर्ट पे जाने का। और इसके राइट हैंड साइड पर ये स्टेप बाय स्टेप स्कूल है और ये है अंदर जाने का रास्ता। ये कुछ सीढ़ियाँ हैं, आइए चलते हैं अंदर। और ये मैंने एंट्री कर ली है दोस्तों अंदर, और अंदर, अंदर सबसे पहले एंट्री करते ही राइट साइड साइड पर एएसआई का प्रोटेक्टेड मोनूमेंट का बोर्ड लगा हुआ है और कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं क्या क्या आप यहाँ कर सकते हैं। और ये आप देखिए, ये नोटिस बोर्ड पर लिखा गया है कि श्री फोर्ट वॉल पंचशील पार्क और जो दक्षिणी दरवाज़ा है वो यहाँ पर क्या क्या चीज़ अलाउड है, क्या क्या नहीं है, आप देख सकते हैं यहाँ आने से पहले। और ये देखिए, यहाँ से चलते हैं, अंदर लेकर चलता हूँ आपको और पूरा इतिहास बताता हूँ इस दक्षिणी दरवाजे और श्री फोर्ट का, और ये आपको दिखाता हूँ आज। और दोस्तों Alauddin Khilji के बारे में भी बताऊँगा आपको, कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा। और ये दोस्तों यही है दक्षिणी दरवाजे साउदर्न गेट के अवशेष। ये देखिए, ये पहाड़ी पत्थरों से ये बना था ये दरवाज़ा। कितना मोटा दरवाज़ा है दोस्तों। अगर आप इसकी यहाँ से चौड़ाई देखें तो लगभग ये 12 से 15 फीट की इसकी ये चौड़ाई है दरवाज़े की। और इसी तरफ ये दूसरी दीवार है इसकी, ये देखिए, और पहाड़ी पत्थरों से बनी हुई। और आगे वो देखिए, वो वहाँ पर शायद सैनिक खड़े होते होंगे उस समय, सैनिकों के बैठने के लिए जगह बनाई गई होगी कि अगर वो यहाँ बैठना चाहें तो बैठ भी सकते हैं। और ये देख सकते हैं आप, ये अभी तो अवशेष ही बाकी हैं। ये आप देखिए, ये आपको मैं अंदर से दिखा रहा हूँ, मैं वहाँ से एंट्री करी थी मैंने। और ये है दीवार पूरी श्री फोर्ट किले की। दोस्तों श्री फोर्ट जो किला है वो Alauddin Khilji ने दिल्ली सल्तनत पर मंगोलों को जो हमले हो रहे थे बहुत, उनको देखते हुए इसका निर्माण किया था। दोस्तों जो खिलजी वंश है या खिलजी डायनेस्टी है वो 1290 से 1320 के बीच में दिल्ली सल्तनत पर राज किया और वो दूसरा राजवंश था दिल्ली सल्तनत पर। पहला ममलूक, दूसरा खिलजी, तीसरा तुगलक, चौथा सैयद और पांचवा लोदी या पठान काल। और उसके बाद बाबर आए जिन्होंने मुगलिया सल्तनत की स्थापना करी दिल्ली सल्तनत पर। तो दोस्तों ये जो आप दीवारें मेरे पीछे देख रहे हैं, ये गेट, यही है जो Alauddin Khilji का किला, जिसे हम श्री फोर्ट कहते हैं, जो दिल्ली की दूसरी सबसे बड़ी शहर था या सिटी थी। ये देखिए आप। दोस्तों सबसे पहले जो दिल्ली का शहर था वो था लाल कोट, और उस पर तोमर वंश का राज था। और उसके बाद राय पिथौरा, जो कि लाल कोट का ही नाम बदलकर राय पिथौरा रखा था, जबकि पृथ्वीराज चौहान ने जब राज किया था। उसके बाद दोस्तों जो सबसे पहला दिल्ली का जो था, जो मुस्लिम शासकों ने बनाया था, बसाया था जिसे, वो था श्री फोर्ट। उसके बाद दोस्तों तुगलकाबाद, जो कि गयासुद्दीन तुगलक ने बसाया था। फिर जहाँपनाह जो मोहम्मद बिन तुगलक उनके बेटे, और उसके बाद दोस्तों फ़िरोज़ाबाद, जो कि फ़िरोज़ शाह तुगलक ने बसाया था। फिर दोस्तों दीनपनाह या शेरगढ़, जिसे शेरशाह सूरी और हुमायूं दो, हुमायूं ने दीनपनाह बनाया था और शेरशाह सूरी ने शेरगढ़ की स्थापना की थी। और फिर शाहजहानाबाद, जो कि शाहजहां द्वारा बसाया और बनाया गया था। और आज जिस हम दिल्ली में रहते हैं वो तो नई दिल्ली है, अंग्रेज़ों की बसाई हुई, लेकिन दिल्ली में दो चीज़ें हैं, एक दिल्ली एक नई दिल्ली। जो शाहजहानाबाद है वो पुरानी दिल्ली या दिल्ली छः कहलाया जाता है। आइए आपको थोड़ा आगे लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ आपको इस दीवार के कुछ और अंश जो बाकी हैं अभी। और यहाँ से देखिए, यहाँ से हम आगे की तरफ आपको लेकर चलता हूँ। और ये देखिए, ये दीवार के इस तरफ मैं आ चुका हूँ। और दोस्तों ये देखिए, ये सब अवशेष ही बाकी हैं अभी। आइए उस तरफ चलते हैं। और दोस्तों ये देखिए, ये दीवार, और ऐसी ही एक दूसरी तरफ है दीवार, ये देखिए। और ये दक्षिणी दरवाज़ा था। और देखिए ऊपर भी बनाया गया है कुछ, जैसे कि ऊपर उस समय सीढ़ियाँ रखी गई होंगी जाने के लिए, जो सैनिक होते होंगे ऊपर भी तैनात होते होंगे। और दोस्तों आपको बताता हूँ कि जो ये श्री फोर्ट किला है, ये Alauddin Khilji ने उस समय की एक बहुत ही क्रूर कौम मंगोल, जिसे सब लोग जानते हैं मंगोल, मंगोलों से दिल्ली को बचाने के लिए या दिल्ली सल्तनत को बचाने के लिए, जो कि यहाँ से पूरा अफ़गानिस्तान काबुल तक फैली हुई थी, उसको बचाने के लिए ये जो किला है इसका निर्माण किया था। और दोस्तों ये किला है जो ये तकरीबन छः, छः से सात किलोमीटर तक फैला हुआ था। देखिए कुतुब मीनार के आगे तक इसके अवशेष हैं और कुतुब मीनार यहाँ से तकरीबन पाँच से छः किलोमीटर पड़ता है दोस्तों। तो दोस्तों जो मंगोल थे, आप इस हिसाब से उनके क्रूरता के बारे में पता लगा सकते हैं कि वो कितने बदमाश थे, कितने ही निर्दयी थे कि दोस्तों कितने किलोमीटर दूर से ही मंगोलों का पता चल जाता था कि मंगोल आ रहे हैं। और वो कैसे पता चलता था? वो ऐसे पता चलता था कि मंगोलों में नहाना वर्जित था, वो नहाते ही नहीं थे दोस्तों। तो दोस्तों उनके जो बॉडी की स्मेल होती थी उसी से अंदाज़ा लगा लेते थे लोग कि मंगोल आ, आ चुके हैं। और दोस्तों जब उनको प्यास लगती थी तो जो मंगोल इतने क्रूर थे कि अपने ही घोड़े की जो पैर की नाल काट कर, नस काट कर उसका जो खून है वो पी लिया करते थे। तो आप देख सकते, तो आप देख समझ सकते हैं कि कितने ही क्रूर कौम थी मंगोल।
और ऐसी क्रूर मंगोल कौम से बचने के लिए, दिल्ली को बचाने के लिए Alauddin Khilji ने ये देखिए कितना मज़बूत, आज से तकरीबन 800 साल, तकरीबन 800 साल पुराना ये किला है और ये उसका दक्षिणी दरवाज़ा है जहाँ मैं इस समय खड़ा हूँ। ये मेरे ठीक पीछे ये दक्षिणी दरवाज़ा है और दोस्तों आप देख सकते हैं कि आज भी ये कितनी मजबूती से इसके अवशेष खड़े हैं, तो ये कितना मजबूत रहा होगा। और दोस्तों मंगोल कभी भी इसको तोड़ नहीं पाए। दोस्तों मंगोलों ने, Alauddin Khilji ने जब गद्दी पर बैठे बारह सौ छियानवे में, और बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक Alauddin Khilji ने दिल्ली सल्तनत पर राज किया। तो दोस्तों मंगोलों ने जो छोटे मोटे हमले थे वो तो बारह सौ सत्तानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे, तेरह सौ, हर साल में उन्होंने छोटे मोटे हमले किए, लेकिन तेरह सौ एक, तेरह सौ तीन, तेरह सौ पाँच में उन्होंने बहुत ही मजबूती से हमले किए, बहुत ही शक्तिशाली हमले थे, जिसमें दोस्तों Alauddin Khilji ने उनका पूरा मुंह तोड़ जवाब दिया और दोस्तों दिल्ली की, दिल्ली को बचाया और दिल्ली की रक्षा करी। अब दोस्तों कुछ लोग बोलेंगे कि मैं Alauddin Khilji का गुणगान क्यों कर रहा हूँ, वो तो अपने जो चाचा थे जलालुद्दीन खिलजी, जिन्होंने जो खिलजी वंश की स्थापना की थी और जो पहले सुल्तान थे खिलजी वंश के, जिन्होंने बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे के बीच में दिल्ली सल्तनत पर राज किया, उनकी हत्या करके, जो कि उनके ससुर भी थे Alauddin Khilji से। Alauddin Khilji की जो, जो जलालुद्दीन खिलजी थे, उनकी बेटी से शादी भी हुई हुई थी, तो उनकी हत्या करके उन्होंने दिल्ली सल्तनत पर अपना राज काबिज़ किया। तो दोस्तों देखिए वो चीज़ें अलग हैं सब, वो देखिए वो सत्ता की लड़ाई है। मैं उनका जो, मैं उनका कोई गुणगान नहीं कर रहा, जो हिस्ट्री है, जो सत्य है, जो बड़े-बड़े प्रोफेसर्स ने लिखा हुआ है, मैं उसी के बारे में आपको सारा बता रहा हूँ। दोस्तों एक बार उस जानिब चलते हैं, उस तरफ चलते हैं और आपको थोड़े से और अवशेष दिखा देता हूँ दीवार के। आइए आपको लेकर चलता हूँ। ये आप देखिए, ये दूसरी तरफ दीवार के कुछ अवशेष हैं और अभी मैं वहाँ पर था, उस तरफ था। वो देखिए वहाँ आगे सारा पूरा झाड़ियाँ हैं और जंगल सा है। और अब मैं आपको यहाँ पर ले आया हूँ और ये देखिए कुछ चढ़ने की ऊपर जगह है। यहाँ से एक बार ऊपर चढ़ के आपको कुछ दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर सांप, बिच्छू, कोई भी कीड़ा पतंगा हो सकता है, हमें कुछ नहीं पता। लेकिन दोस्तों देखो, आप लोगों को दिखाने के लिए और हमें हिस्ट्री का कितना क्रेज़ है, उसके लिए हम लोग कितना रिस्क उठाते हैं। तो दोस्तों आप बस हमें ये सपोर्ट किया कीजिए कि आप सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस को लाइक किया कीजिए। ये देखिए, यही है वो दीवार।
देखिए, ये है वो दीवार Alauddin Khilji के किले की। देखिए, अभी अवशेष हैं सिर्फ, और ये वो दरवाज़ा है जिसे दक्षिणी दरवाज़ा बोला जाता है। और ये आप बाहर से व्यू देख लीजिए एक बार दीवार का। मैं अभी अंदर की तरफ से आपको दिखा रहा था, लेकिन ये सब बाहर की तरफ से ये व्यू है। देखिए, तकरीबन 800 साल से ये दीवार खड़ी है, पहाड़ी पत्थरों से बनी हुई बहुत ही मजबूत दीवार, जिसने दिल्ली की रक्षा की थी एक समय मंगोलों से, जो कि बहुत ही क्रूर कौम थी, जो मैंने आपको बताया ही है दोस्तों जिनके बारे में। और ये देखिए आप, ये सारा ये दीवार है। और दोस्तों ये देखिए, ये आपको दीवार करीब से दिखा रहा हूँ वीडियो ख़त्म करने से पहले। और इसी दीवार ने दिल्ली की रक्षा की थी। देखिए, पहाड़ी पत्थरों से बनी हुई ये दीवार। और ये देखिए, ये सारा दृश्य है यहाँ का। तो दोस्तों, अपने इस वीडियो का यहीं पर एंड करता हूँ और उम्मीद करता हूँ आपको जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी ये आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आपको मैं बता देता हूँ कि ऐसे ही ऐतिहासिक जगहों के वीडियो मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले किसी वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।